नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको ये खूबसूरत सा स्वेटर का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। इसे आप किसी भी कलर पे बनाइए, ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी हुई घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने सिलाई पर जितने फंदे की आपको आवश्यकता है फंदा डाल लीजिए और फंदा जो है आप 10 10 के मल्टीप्लस में डालिए और एक फंदा एक्स्ट्रा डाल लीजिए। तो यहाँ पर हम 10 के मल्टीप्लस में फंदा डाल लिए हैं और एक फंदा एक्स्ट्रा डाल लिए हैं। तो अब हम चलिए बताते हैं कि इसको कैसे बनाना है। जो यहाँ पर हम शुरू किए हैं वही हम यहाँ पर आपको शुरू करके बताएंगे। तो इस तरह से देखिए, यहाँ पर पहला सिलाई जो हम बनाएंगे, एक फंदा को इस तरह से उतार लेंगे, एक फंदा को सीधा से ऐसे उतार लेंगे और धागा को तो देखिए यहाँ पर हम शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए हम थोड़ा सा पहले मोती इस पर थोड़ा सा डाल दिए हैं और अब हम इस पर देखिए 21 फंदे डाल दिए हैं। यहाँ पर हम 21 फंदे डाले हैं और हम यहाँ पर बॉर्डर नहीं बनाएंगे, आपको बॉर्डर बना लेना है। जितना फंदा डालिएगा और उसके बाद उस पर बॉर्डर बना लेना है। और बॉर्डर बना करके देखिए हम इस तरह से शुरू करेंगे। पहला फंदा को इस तरह से, पहला फंदा नीचे का फंदा है इसलिए हम बुन देते हैं, हम ऐसे स्लिप कर देते हैं फंदा को। तो देखिए पहला फंदा को इस तरह से सीधा से बुनेंगे, फिर धागा को आगे करेंगे और इसको फिर से एक बार ऐसे रोटेट करके आगे कर लेंगे। देखिए ऐसे ये हमारा एक जाली बन जाएगा यहाँ पर। और अब हम यहाँ पर 9 फंदा बुन लेंगे, 2 3 4 5 6 7 8 और 1, 9। 9 फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। देखिए इस तरह। फिर धागा को ऐसे करके पीछे करेंगे और फिर इस तरह लपेटते हुए पीछे कर देंगे। देखिए इस तरह से धागा को इस तरह से लपेट के फिर इसे पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे, ऐसे सीधा बुन लेंगे। फिर धागा को इस तरह से लपेट के आगे ले आएंगे और 9 फंदा उल्टा बुन लेंगे। 2 3 चार, पाँच, छ, सात, आठ और एक, नौ। नौ फंदा उल्टा बुन लेंगे। नौ फंदा उल्टा बुन लिए, फिर धागा को पीछे करेंगे और एक फंदा को सीधा बुन लेंगे। ये लास्ट में एक फंदा रहेगा, इधर भी लास्ट में एक फंदा है तो आगे इस पे आपको बनाने में आसानी होगा। तो अब देखिए उल्टा के तरफ से, उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को हम उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा से बुन देंगे। जितना भी फंदा है हर बार हर सिलाई हम उल्टा का उल्टा ही बुनेंगे। तो इस पे हम पूरी सिलाई उल्टा बना लेते हैं। नौ फंदा उल्टा बुन लिए, फिर धागा को पीछे करेंगे और एक फंदा को सीधा बुन लेंगे। ये लास्ट में एक फंदा रहेगा, इधर भी लास्ट में एक फंदा है तो आगे इस पे आपको बनाने में आसानी होगा। तो अब देखिए उल्टा के तरफ से, उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को हम उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा से बुन देंगे। जितना भी फंदा है हर बार हर सिलाई हम उल्टा का उल्टा ही बुनेंगे। तो इस पे हम पूरी सिलाई उल्टा बना लेते हैं। देखिए उल्टा की तरफ से हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और अब हम सीधा की तरफ से देखिए पहला फंदा को इस तरह से उतार लेंगे और एक फंदा को सीधा बुन देंगे। देखिए जो हम जाली बनाए थे एक फंदा को सीधा बुन देंगे, फिर धागा को इस तरह से रोटेट करके आगे ले आएंगे और यहाँ पर नौ फंदा को उल्टा बुन देंगे। इस तरह से देखिए एक फंदा इधर हमारा बढ़ते जाएगा, नौ फंदा उल्टा। फिर देखिए यहाँ पर हम इस तरह से जाली बना के पीछे की ओर ले जाएंगे और तीन फंदा अब सीधा बनाएंगे। पहले एक फंदा सीधा बनाए थे, इस बार तीन फंदा सीधा बनाएंगे। फिर धागा को इस तरह रोटेट करते हुए आगे ले आएंगे, नौ फंदा को उल्टा बुन देंगे। तीन, चार, पाँच, छः और उल्टा के तरफ से फिर हम उसी तरह से उल्टा बुन लेंगे। पूरी सिलाई उल्टा बुनना है तो उल्टा बताना हर बार ज़रूरी नहीं है, इसलिए हम उल्टा के तरफ से बुन के आपको हम दिखाएंगे। तो देखिए ये हम सीधा के तरफ से बना लिए, उल्टा के तरफ से हम फिर से बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम उल्टा की तरफ से पूरी सिलाई बना लिए हैं। और अब देखिए यहाँ पर हम एक फंदा उतार लेंगे और दो फंदा सीधा बुनेंगे, एक दो, दो फंदा सीधा बुनेंगे। उसके बाद इस तरह से जाली बनाएंगे, धागा को आगे ले आएंगे, फिर नौ फंदा उल्टा बनाएंगे। यहाँ पर हम नौ फंदा उल्टा बना लेंगे, नौ फंदा उल्टा। फिर धागा को ऐसे रोटेट करके पीछे ले जाएंगे और यहाँ पर अब पांच फंदा हम सीधा बुनेंगे। तो ये फंदा हमारा बढ़ते जा रहा है, देखिए यहाँ पर पांच फंदा सीधा, फिर धागा को ऐसे रोटेट करके आगे लाएंगे और नौ फंदा उल्टा। तो इस तरह से हम पूरी सिलाई बनाते जाएंगे। यहाँ पर नौ फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बना देंगे, फिर उल्टा की तरफ से उल्टा बुन लेंगे, सीधा बना दिए, उल्टा के तरफ से उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम उल्टा के तरफ से बना लिए हैं और इस तरह से आपका डिजाइन दिखेगा। अब देखिए हम क्या करना है, एक फंदा उतार लेंगे और एक दो तीन चार और यहाँ पर देखिए तीन चार फंदा को यहाँ पर सीधा बना लेंगे। अब हम यहाँ पर फिर से जाली बनाएंगे और ये नौ फंदा को उल्टा बुन देंगे। एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ और एक नौ, नाइन फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर धागा को इस तरह से रोटेट करके पीछे ले जाएंगे और इस सात फंदा को अब हम सीधा बुनेंगे। सात फंदा सीधा और फिर धागा को रोटेट करके आगे लाएंगे और ये नौ फंदा उल्टा। तो इसको हम उल्टा पूरा बुन लेंगे। लास्ट का फंदा जो रहेगा उसको हम सीधा बुनेंगे।
बहुत ही खूबसूरत सा डिजाइन है, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पे दीजिए, बहुत खूबसूरत लगेगा। लास्ट वाला सीधा बुन दिए, उल्टा के तरफ से फिर पूरी सिलाई उल्टा बनाएंगे। उल्टा की तरफ से देखिए हम पूरी सिलाई उल्टा बना लिए हैं। और अब हमारे ये लास्ट जो सिलाई बनेगा, अब ये डिजाइन का हमारा लास्ट सिलाई है। तो इसको देखिए कैसे बनाएंगे। एक फंदा को उतार लेंगे और एक ये फंदा जो है धागा को हम आगे कर लेंगे और ये जो सीधा का फंदा है इसको हम उल्टा से बुन देंगे। एक, दो, तीन, ये फंदा हम उल्टा से बना लेंगे। और अब हम यहाँ पर तीन, एक, चार फंदा को उल्टा से बुनेंगे। और अब हम यहाँ पर धागा को पीछे करके इस तरह से धागा को रोटेट करके पीछे ले जाएंगे और इसको जो नौ फंदा जो उल्टा था इसको हम इस तरह सलाई पर उतार लेंगे। देखिए इस तरह सलाई पर नौ फंदा को उतार लेंगे। और ये जो नौवां फंदा है इसको हम इस तरह से सलाई को डाल करके और इस पर इस तरह से धागा को लपेटेंगे और लपेट करके इसको हम इस तरह से निकाल लेंगे। और जो सभी फंदा जो है आठ फंदा, इसको हम इसके ऊपर से इस तरह से टपा देंगे। सभी फंदा को इसके ऊपर से इस तरह से पास करते जाएंगे। देखिए इसके ऊपर से इस तरह से टपा देना है। तो ये सभी फंदा को हम ऊपर से टपा दिए। और ये इस तरह से बन जाएगा। यहाँ पर हमारा एक जाली बन गया है। तो इस तरह से हमारा ये फूल बन जाएगा। और इस धागा को अब हम आगे की ओर ले आएंगे और एक मोती हम यहाँ पर आगे पर लगा देंगे। और अब देखिए इस फंदा को इस सलाई पर ऐसे उतार लेंगे और धागा को इस पार कर देंगे ताकि जो है मोती एक जगह पर कम बैठ के रहे। और धागा को फिर हम इस तरह से आगे करके फिर से एक बार लपेट के आगे कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जाली बन जाएगा। और अब हम इस नौ फंदा को उल्टा बुन लेंगे, जो सीधा था इसको अब हम उल्टा से बुन लेंगे। अब हमारा फूल यहाँ पर बनेगा।
तो देखिए इस तरह से यहाँ पर नौ फंदा को उल्टा बना लेंगे और दो, चार, छः, आठ और एक, नौ। नौ फंदा को उल्टा बना लेंगे। फिर धागा को इस तरह से लपेट के पीछे की ओर ले जाएँगे और फिर इस नौ फंदा को इस सलाई पर उतार लेंगे। इसको उतार लेंगे नौ फंदा को। दो, चार, छः, आठ, नौ फंदा को और नौवा फंदा जो रहेगा इसको हम इस तरह से सलाई पे चढ़ा के और इसको हम इस तरह से एक फंदा बना लेंगे। अब इस सभी फंदा को हम इसके ऊपर से इस तरह से टपा देंगे। देखिए यहाँ पर हम सभी फंदा को टपा दिए हैं और धागा को आगे कर लेंगे और इस पर हम एक मोती इस तरह से लगा देंगे। अब हम इस फंदा को इस सलाई पे उतारेंगे और धागा को इधर से लपेट के फिर से वापस से इस सलाई पे कर लेंगे और यहाँ पर हम एक फंदा को उल्टा बुन देंगे। इधर हम जाली नहीं बनाएंगे क्योंकि हमारा यहाँ पर फिर धागा बड़ा हो जाएगा, धागा फंदा बढ़ते जाएगा, इसलिए इधर हम जाली नहीं बनाएंगे। अब देखिए ये फूल यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर दो फूल बन गया। अब ये फूल यहाँ पर देखिए बनते जा रहा है और ये फूल आगे जब बनाइएगा तो इस तरह से बनने लगेगा। तो देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर दूसरा फूल बना के दिखाए हैं, तो इस तरह से बनेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.